हे गाइस वेलकम और welcome back to my YouTube channel. So guys I hope आप सभी की प्रिपरेशन अच्छी चल रही होगी। ukpsc का न्यू रिवाइज्ड एग्ज़ाम कैलेंडर भी आपने देख लिया होगा। तो अभी उत्तराखंड में आने वाली परीक्षाएँ हैं कुछ, जैसे कि आपकी बंदी रक्षक की एग्ज़ाम होने वाला है, अधिशासी अधिकारी का, और भी अन्य एग्ज़ाम है जो आपके होने वाले हैं। तो इन सभी के लिए आपकी उत्तराखंड की करंट अफेयर्स काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल निभाती है। तो उन्हीं में हम यहाँ पर नोट्स वाइज उत्तराखंड के करंट अफेयर देखने वाले हैं, जो कि 2023 से हाल ही के महीनों में हुई करंट अफेयर के ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो आ, एक तरह से क्वेश्चन नहीं है, एमसीक्यू के रूप में ये नहीं लिखे हैं, ये मैंने नोट्स वाइज लिखे हैं, तो आप इनको नोट्स वाइज ही समझ सकते हैं। तो देखिए शुरुआत कर लेते हैं। सबसे पहला जो हमारा करंट अफेयर का क्वेश्चन यहाँ पर बन सकता है वो है हिमालयी सेब के नाम से बिकने वाले उत्तरकाशी के सेब को उत्तराखंड एप्पल के नाम से जाना जाएगा। तो फ्रेंड्स, उत्तरकाशी में जो सेब होता है उसकी जो बिक्री होती है हिमालय हिमालयी सेब के नाम से होती थी, लेकिन अब इसकी बिक्री उत्तराखंड एप्पल के नाम से होगी। तो आपको इसका चेंज नेम देखना होगा। नेक्स्ट है पंद्रहवीं केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण परिषद 2023 का आयोजन कहाँ हुआ अगर आपसे पूछे तो देहरादून में हुआ था, जो कि उत्तराखंड की राजधानी है। ठीक है, नेक्स्ट है टॉपिक हमारा, हाल ही में राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन के तहत बेहतरीन कार्य करने के लिए उत्तराखंड के किस जिले को स्कॉच सिल्वर अवार्ड प्रदान किया गया? तो उत्तराखंड में राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन के तहत सबसे अच्छा कार्य करने के लिए चमोली जिले को उत्तराखंड में स्कॉच सिल्वर अवार्ड प्रदान किया गया। तो आपको याद रखना है, स्कॉच सिल्वर अवार्ड दिया गया उत्तराखंड के चमोली जिले को। अब जो हमारा नेक्स्ट नोट है वो है उत्तराखंड सरकार द्वारा ग्लोबल इन्वेस्टर्स समिट 2023 के आयोजन के लिए कितने करोड़ रुपए का निवेश किया गया? तो फ्रेंड्स, उत्तराखंड में ग्लोबल इन्वेस्टर्स समिट 2023 के लिए 2.5 लाख करोड़ रुपए की यहाँ पर धनराशि निवेश की गई, जो कि ग्लोबल इन्वेस्टर्स समिट 2023 में की गई थी। अगला है उत्तराखंड सरकार द्वारा सरकारी विद्यालयों के लिए उत्तराखंड के त्यौहार, उत्सव, संस्कृति, मेले आदि पर जो पुस्तक तैयार की जा रही है उसका नाम क्या है? तो फ्रेंड्स, अगर आपसे इस तरह से क्वेश्चन पूछें तो विरासत इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। जो विरासत नाम की बुक तैयार की जा रही है वो उत्तराखंड के विभिन्न संस्कृति से जुड़े हुए टॉपिक्स जैसे कि त्यौहार, उत्सव, संस्कृति, मेले, तो इन सभी पर एक बुक लिखी जा रही है जो कि केवल उत्तराखंड के सरकारी विद्यालयों के लिए लिखी जा रही है, ताकि इसे भी सिलेबस में जोड़ा जा सके और हो सकता है कि आपका नेक्स्ट ईयर से ये सिलेबस में भी आ जाए। तो याद रखना है आपको उत्तराखंड की पुस्तक विरासत, जिसमें उत्तराखंड के विभिन्न संस्कृति से जुड़े हुए टॉपिक्स दिए जाएंगे।
अब देखिए अगला है हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है विद्या समीक्षा केंद्र। विद्या समीक्षा केंद्र लागू करने वाला उत्तराखंड कौन सा राज्य बना है? तो ये पहले नंबर का राज्य बना है। तो आपसे क्वेश्चन में पूछा जा सकता है कि भारत में विद्या समीक्षा केंद्र को लागू करने वाला कौन सा ऐसा राज्य है? सबसे पहले उत्तराखंड ही यह पहला राज्य बना है। अब हम जान लेते हैं कि विद्या समीक्षा केंद्र होता क्या है। तो विद्या समीक्षा केंद्र जो होता है, सरकारी विद्यालयों के जो बच्चे होते हैं और साथ ही जो शिक्षक होते हैं, इन सभी का अटेंडेंस का डेटा प्लस अन्य डेटा जो भी होता है तो वो सारा इसके अंतर्गत स्टोर किया जाएगा, ताकि जो भी उत्तराखंड में मुख्यमंत्री हों या फिर शिक्षा मंत्री हो जो तत्कालीन, तो वो सभी लोग क्या कर सकें, वहीं से सभी सरकारी स्कूलों के टीचर्स और स्टूडेंट्स की अटेंडेंस और अन्य डेटा की निगरानी कर सकें, ठीक है। तो इसीलिए विद्या समीक्षा केंद्र लागू किया गया है उत्तराखंड में। अगला है, उत्तराखंड के प्रसिद्ध जागर गायक को भारतीय संगीत नाटक अमृत अवार्ड से सम्मानित किया गया, उनका नाम क्या है? तो उत्तराखंड के प्रसिद्ध जागर गायक नारायण सिंह बिष्ट जी का आपने नाम सुना होगा, इन्हीं को भारतीय संगीत नाटक अमृत अवार्ड से सम्मानित किया गया है। अब देखिए अगला है, सितंबर में हुए बागेश्वर विधानसभा उपचुनाव में किसको जीत हासिल हुई थी? ठीक है, तो सितंबर में अभी हाल ही में उपचुनाव हुए बागेश्वर विधानसभा में, तो पार्वती दास जी को जो है जीत हासिल हुई थी। ये भी आपको याद रखना है। मुख्यमंत्री खिलाड़ी प्रोत्साहन योजना फ्रेंड्स ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि मुख्यमंत्री खिलाड़ी प्रोत्साहन योजना इस तरह की योजनाओं का आपसे धनराशि पूछ लेते हैं कभी कभार, और ये भी पूछ लेते हैं कि ये किससे संबंधित है, ठीक है। तो इसके तहत 14 से 23 वर्ष के बच्चों को आपको उम्र याद रखनी है। कभी कभार आपका एज का भी क्वेश्चन बन जाता है कि किस एज से किस एज तक के बच्चों को ये योजना का लाभ मिलेगा। तो इस योजना का लाभ 14 से 23 वर्ष के जितने भी खिलाड़ी होंगे ना, उनको ये योज-, योजना का लाभ मिलेगा। इसमें क्या होगा, इसमें प्रति माह यानी कि पर मंथ खिलाड़ियों को दो हज़ार रुपये दिए जाएंगे और साथ ही साल में एक बार दस हज़ार रुपये की धनराशि जो कि प्रोत्साहन धनराशि होगी तो वो भी उपलब्ध कराई जाएगी, सिर्फ साल में एक बार दस हज़ार रुपये। और प्रति माह जो है, जो भी उनका खेल खर्चा होता है वो दो हज़ार रुपये प्रति माह उनको मिलेगा। तो ये है उत्तराखंड में मुख्यमंत्री खिलाड़ी प्रोत्साहन योजना जो कि चौदह से तेईस वर्ष के जो बच्चे खिलाड़ी होते हैं उनके लिए है। अब देखिए अगला है, पौड़ी जिले में स्थित लैंसडाउन सैन्य छावनी बोर्ड ने लैंसडाउन का नाम बदलकर क्या रखने का प्रस्ताव किया है? तो जसवंतगढ़ इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, जो कि पौड़ी में स्थित लैंसडाउन सैन्य छावनी बोर्ड ने लैंसडाउन का नाम बदलकर रखने का प्रस्ताव किया है। ठीक है, जसवंतगढ़ आपको याद रखना है। अब अगला है हमारा मशरूम घरेलू उत्पाद परियोजना। वेरी इंपॉर्टेंट है। मशरूम की खेती को उत्तराखंड में काफ़ी बढ़ावा दिया जा रहा है, इससे काफ़ी लोगों को रोजगार मिल रहा है, तो इसीलिए मशरूम घरेलू उत्पाद हमारे उत्तराखंड में वृद्धि की ओर जा रहा है। मशरूम घरेलू उत्पाद परियोजना का प्रारंभ उत्तराखंड के कहाँ, किस स्थान पर हुआ है? तो पौड़ी गढ़वाल के कोटद्वार स्थान पर मशरूम घरेलू उत्पाद परियोजना प्रारंभ कर दी गई है। ठीक है, अब अगर आपसे इस तरह से क्वेश्चन पूछें कि मशरूम गर्ल ऑफ उत्तराखंड किसे कहा जाता है, तो मशरूम गर्ल ऑफ उत्तराखंड कहा जाता है दिव्या रावत को। ठीक है, ये नाम आपको याद रखना है, mushroom girl of Uttarakhand Divya Rawat को कहा जाता है। इस तरह से एक और आपने क्वेश्चन देखा होगा कि apron girl of apron girl of Uttarakhand किसे कहा जाता है, तो मीनाक्षी खाती उसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, इस तरह से आपको ये उपनाम भी याद होने चाहिए। तो ये थे हमारे 2023 के कुछ इम्पोर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चन। तो इतनी ज़्यादा वीडियो लेंथी नहीं बना रही हूँ ताकि आपको थोड़ा-थोड़ा करके इसमें समझ में आए। आगे जितने भी टॉपिक्स होंगे उनको भी मैं अप, अपने करंट अफेयर के साथ आपको आपको शेयर कर दूँगी। I hope आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर इसी तरह की वीडियोस आप देखना चाहते हैं तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना।